Welcome to my YouTube channel maths study with Sunil sir. आज हम आपको एक्सरसाइज 7.8 करा रहे हैं, जिसमें कि हमें एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव क्या है, मैक्सिमम मिनिमम का एप्लीकेशन बताया गया। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, find the two numbers whose sum is 24 and the product is as large as possible. मतलब आपको दो नंबर्स का सम दिया है 25, तो वो नंबर्स बताइए जो मैक्सिमा मैक्सिमम हो और उनका प्रोडक्ट क्या हो, पॉसिबल लार्ज हो, यानी मैक्सिमम लार्ज हो। तो मैक्सिमम होगा या लार्ज होगा सेम चीज है, तो हम प्रोडक्ट ले लेते हैं एक्स इंटू वाई, और ये हमको क्या करना है, मैक्सिमाइज करना है। नोटिस करना, जो मैक्सिमाइज करना है वो रिलेशन हमें ये दिया हुआ है, ठीक है, और जो गिवन कंडीशन है वो this one है। तो x plus y is equal to twenty four and y is equal to twenty four minus x. तो जैसे ही आप ट्रांसफर करेंगे आपको मिल जाएगा। अब क्या करते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट चीज, हम सबसे पहले लिखते हैं जो गिवन कंडीशन है और जो लार्ज मैक्सिमाइज या मिनिमाइज करना है। तो मैक्सिमाइज या मिनिमाइज मुझे इसको करना था, गिवन कंडीशन ये है। अब गिवन कंडीशन से एक वेरिएबल की वैल्यू निकाल के इस मैक्सिमम कंडीशन में रख दीजिए, तो p is equal to x twenty four minus x आ जाएगा। स्क्वायर कर दीजिए, स्क्वायर करने पे this one, ये हमारे दो स्टेप हो गए। पहले स्टेप थी आपको मैक्सिमाइज, यानी जो क्वेश्चन में गिवन है वो दोनों चीजें लिखना, फिर वैल्यू को सब्सटीट्यूट करना, because यहाँ पे दो वेरिएबल्स हैं, हम तो दो वेरिएबल के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते। Now differentiate with respect to x, यहाँ अगर k के टर्म्स में होता तो k के टर्म्स में करते हैं, dp by D x. अब x की which value के लिए हमारा क्वेश्चन सूटेबल होगा, यानी वो टर्निंग पॉइंट करने के लिए या वो कैलकुलेटिंग पॉइंट पता करने के लिए dp by D x को जीरो कर देते हैं। तो 24 माइनस टू एक्स को मैंने जीरो किया, x is equal to 12 आ गया। एंड अगेन हमें मैक्सिमा मिनिमा जो लास्ट एक्सरसाइज हमने क्लियर किए उससे साफ पता चलता था कि डबल डेरिवेटिव के बगैर हम ये प्रूव नहीं कर सकते। Without double derivative of the given function we can not say that the function is maximise और मिनिमाइज। तो हमने डबल डिफरेंशिएट कर दिया है किसको, इसी फंक्शन को, इस फंक्शन को। देखिए ये p is equal to आया था इस फंक्शन को, लेकिन चूंकि मैं पहले एक बार इस डेरिवेटिव को कर चुका था इसलिए मैंने इसी को डिफरेंशिएट किया, तो 24 का जीरो और माइनस टू का टू एक्स का माइनस टू कर दिया, बहुत कूल हुआ। अब hence dp by d t x twelve पे ये माइनस कांस्टेंट है, लेस देन जीरो है, तो लेस देन जीरो पे इसका मतलब तुरंत आप लिख दीजिए मैक्सिमाइज, बस मैक्स लिख दिए, मार्क्स मिल गए आपको। यानी टीचर को क्लियर हो गया कि आपने वैल्यू फाइंड कर ली है एक्स की भी और उस पर मैक्सिमम आ रहा है। तो अगर एक्स 12 है तो वाई भी 12 हो जाएगा, because दोनों का सम कितना है 24, कैलकुलेट करने की कोई खास जरूरत नहीं है। तो टू नंबर्स क्या है, 12 एंड 12। और ये प्रॉपर्टी बहुत अच्छी है, कभी भी आपको मैं बता दूं जिनका सम मैक्सिमम उनका प्रोडक्ट चाहिए तो उनके सम को हमेशा हाफ कर दो। यहाँ पे 24 की जगह तुम 12 ले सकते हो, तो जो दो नंबर्स आएँगे जिनका प्रोडक्ट मैक्सिमम हो रहा होगा वो 6 और 6 होंगे। अगर 16 लोगे तो 8 एंड 8 होंगे, ठीक है, ये ऑलवेज है। अगर 36 लिया तो 18 एंड 18 होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं फिफ्थ। फिफ्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, find the two possible numbers x and y such that their sum is 35। बहुत अच्छी, देखिए find two positive numbers x and y such that their sum, ये क्वेश्चन में का गिवन पार्ट है, तो मैं लिख सकता हूं कि x plus y is equal to 35 and product is maximise. बस यही दो चीजें हमेशा देखोगे, क्वेश्चन चुटकियों में हो जाएगा बहुत आसानी से। तो p is equal to आप लिख दीजिए। अब यहां से आप एक वैल्यू निकालनी है, ये आपके ऊपर डिपेंड है कि आप y की वैल्यू फाइंड करते हो यहां से कि x की। मैंने y की फाइंड कर लिया है, तो मैं y is equal to 35 minus x यहां पे रख देता हूं, p is equal to this one. अब इसको डिफ्रेंशिएट करना है, तो जब डिफ्रेंशिएट करेंगे तो चूंकि यहाँ पे दो फंक्शन हो रहे हैं, this one and this one, तो मैं प्रोडक्ट रूल लगा दूंगा। प्रोडक्ट रूल में फर्स्ट फंक्शन को डिफ्रेंशिएट करते हैं, सेकंड को एज it is copy करते हैं, फिर फर्स्ट को एज it is करो, सेकंड को कॉपी करो, तो 5 पावर है 4 हो जाएगा, 5 यहाँ पे आ गया। और चूंकि ये x का कोफिशिएंट माइनस वन है इसलिए मैंने माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दिया। यहां जो मैंने फॉर्मूला यूज किया मैं आपको बता दूं, ए एक्स प्लस बी की पावर एन का डिफ्रेंशिएशन यूज किया है मैंने, जो कितना होता है जरा बताओ मुझे, ए एक्स प्लस बी की पावर एन माइनस वन और एन यहां आ जाता है, इनटू साथ में एक और आता है एक्स का coefficient that is called a. ये प्रॉपर्टी मैंने यूज की है, ध्यान रखिएगा। क्लियर? ये मैंने मल्टीप्लाई किया, इसको सिंप्लीफाई करना आपका काम है, बट सिंप्लीफाई बहुत आसानी से हो रहा है। चेक करेंगे तो आप देखिए मैंने इसको कॉमन ही ले लिया है दोनों को। ये देखिए ये पार्ट और ये पार्ट मैंने कॉमन ले लिया, यहाँ लेस देन 4 है तो 4 वाले पार्ट को कॉमन लिया, इसमें x छोटा है, यहाँ एक्स स्क्वायर है तो x को कॉमन ले लिया, सिंप्लीफाइड अंदर बच गया 70 माइनस this one, ये मेरा प्रोडक्ट का टर्म आ गया। Now dp by dx is equal to zero, तो ये सारे टर्म को जीरो कर दिया। अब आपको मालूम है अगर तीन टर्म प्रोडक्ट में हो रहे हैं तो आपको अच्छे से मालूम है या तो x is equal to zero होगा, या तो ये ब्रैकेट जीरो होगा, और या फिर ये जीरो होगा। तो देखिए x is equal to zero तो आने से रहा, क्योंकि जीरो रख दोगे तो ये जीरो हो जाएगा। अब क्या बच रहा है 35, 35 तो दोनों का सम ही है, अगर यहां 35 रख दोगे तो ये जीरो हो जाएगा, इसका मतलब ये दोनों वैलिड नहीं है। तो कौन सा वैलिड है, थर्ड वन वाला, तो x is equal to 10 आ जाता है। अगेन डबल डेरिवेटिव, अब आपको मैंने बताया था x की वैल्यू निकालने के बाद डबल डिफरेंशिएट करके भी तो शो कराना है, पर डबल डिफरेंशिएट किसका करोगे, जो फर्स्ट डेरिवेटिव है। फर्स्ट डेरिवेटिव आपका क्या है, this one, तो उसको मैं यहां पे वापस ले आता हूं।
तो इसका फर्स्ट डेरिवेटिव आप देखेंगे dp by d x x seventy minus seven x thirty five minus x की पावर फोर। इसको मुझे डिफ्रेंशिएट करना है तो फिर प्रोडक्ट रूल लगा दूंगा यू वी डब्ल्यू। क्या होता था यू वी डब्ल्यू का फॉर्मूला? एक बार you dash करो, वी डब्ल्यू को रोक लीजिए, फिर मिड वाले को डिफ्रेंशिएट करो, फर्स्ट और सेकंड को, थर्ड को स्टॉप करो, फिर फर्स्ट सेकंड को स्टॉप करो, डब्ल्यू डैश। सिंपली आप इसको डिफ्रेंशिएट कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। और सिंपली जब आप डिफ्रेंशिएट करें तो इसको सॉल्व मत करिएगा बस। क्यों? क्योंकि हमको इस पे वैल्यू रखनी होती है। हमें क्या पता करना होता है, केवल डबल डेरिवेटिव से हमको साइन पता करना है। तो वैल्यू हमें टेन है, हम टेन वैल्यू रख के देख लेते हैं। यहाँ पे टेन रख दिया पूरे फंक्शन में, तो ये पार्ट और ये पार्ट जीरो हो गया, ये जीरो हो जाएगा और ये भी जीरो हो जाएगा। ये टर्म आ रहा है जो कि निगेटिव है, तो निगेटिव होने का मतलब मैक्स हो गया, बस सम कंप्लीट। आपने दिखा दिया है कि y is x ten पर ये मैक्सिमम था, तो y is equal to twenty five, hence the required numbers are ten and twenty five. This is your required answer. Clear? आपको पता था ना ये बात कि double derivative less than zero होता है तो मैक्सिमम लिखते हैं और ग्रेटर देन जीरो होता है तो मिनिमम लिखते हैं, आपको अच्छे से पता है। क्लियर? कुछ फॉर्मूला समझ लेते हैं कैसे करते हैं इन क्वेश्चंस को। तो देखिए, सबसे पहले हम क्या चेक करते हैं, हम ये चेक करते हैं कि हमारा फंक्शन में क्वेश्चंस जो प्रॉब्लम सम्स है उसमें क्या-क्या गिवन है। तो गिवन क्या कंडीशंस हैं, आप गिवन कंडीशंस होती हैं कि check the part of relation is given, क्या गिवन है ये पार्ट चेक करो, उसको कॉपी पे राइट डाउन करो, और किस पार्ट को मैक्सिमाइज या मिनिमाइज करना है। तो ये दो काम आपको क्वेश्चन से राइज करने हैं। फिर क्या करना है, जो गिवन पार्ट है, सपोज करो x plus y is equal to twenty five आ रहा है, तो यहां से x को रिमूव करो या y को, किसी एक की वैल्यू फाइंड आउट कर लो और जो मैक्सिमाइज या मिनिमाइज करना है उसमें पुट कर दो। तब क्या होगा, आपका एक पूरा टर्म एक रिलेशन में आ जाएगा, यानी एक वेरिएबल में आ जाएगा, और फिर आप उसको क्या करेंगे, डिफ्रेंशिएट कर देंगे। ये तो फॉर एग्जाम्पल क्वेश्चन है, इसको सॉल्व नहीं करना है। और स्टेप फोर क्या करोगे, differentiate with respect to x कर दो। आफ्टर that वो पॉइंट पता करना आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो कैसे पता करते हैं, yes double derivative dp by dx is equal to zero करके वो फाइंड हो जाएगा। फिर डबल डिफ्रेंशिएट कर दो और उसको x की वैल्यू रख दो जो तुमने कैलकुलेटिंग करी है पॉइंट के लिए, वो वैल्यू आ जाएगी। फिर उससे आप चेक कर लोगे कि अगर double derivative less than zero है तो मैक्सिमम कर देना, ग्रेटर देन जीरो है तो मिनिमम कर देना, किस पे, जो x का पॉइंट आपने निकाला है। यही करना है, कुछ बहुत ज्यादा टफ पार्ट नहीं है। बस टफ पार्ट क्या है, मिनिमाइज और मैक्सिमाइज में ये देखना प्रॉब्लम सम्स में कि कौन सा पार्ट हमको गिवन है और कौन सा पार्ट मैक्सिमाइज या मिनिमाइज करना है। सिंपल क्वेश्चंस में गिवन होता है इसलिए कोई बहुत टफ नहीं है, लेकिन कुछ टिपिकल क्वेश्चंस होते हैं जिसमें चीजें नहीं क्लियर हो पाती हैं।
जिसमें नहीं क्लियर हो पाती हैं वो क्वेश्चंस के थोड़ा प्रैक्टिस कर लीजिएगा तो वो भी इजी हो जाएँगे। आपसे सेवेंथ क्वेश्चन है, थ्री नंबर्स आर गिवन। देखिए अब तीन नंबर गिवन है बट वो वैल्यू मालूम नहीं है। हुज सम इज 120, ये पार्ट आपको गिवन है, देखिए उनका सम गिवन है, and the ratio between first and two ये भी आपको गिवन है। If the product of the numbers is greatest, product of the numbers यानी उनके नंबर्स का प्रोडक्ट जो है वो ग्रेटेस्ट हो रहा है, तो फाइंड द नंबर पूछना है। तो आपको देखिए ये चीज मैक्सिमाइज करनी है, क्लियर। आपको उनका सम गिवन है। नेक्स्ट वन, आपने एक्स की रेशियो हटाने के लिए आप हमेशा कुछ अल्फाबेट लेते थे, जैसे वन एक्स टू एक्स ले लेते, बट एक्स अवेलेबल है यहाँ पे, तो x is equal to K, Y is equal to two K ले लीजिए, फॉर सम कॉन्स्टेंट के है। इस दोनों की वैल्यू उठा के इस इक्वेशन में पुट कर दिए क्योंकि ये भी गिवन है। This is given condition and this is also given, तो z is equal to इतना आ गया। अभी z, x और y की वैल्यू k के टर्म्स में इस p में जो मैक्सिमाइज करना है उसमें पुट कर दो और कुछ नहीं करना है, मल्टीप्लाई कर दो अच्छे से, टू के स्क्वायर को मल्टीप्लाई करो, फिर फर्स्ट डेरिवेटिव डिफ्रेंशिएट करिए for the value of k you should to be equal to zero and k is equal to zero और फोर्टी के जीरो पॉसिबल नहीं हो सकता, तो k की वैल्यू फोर्टी आ गई। अब आपको मालूम है कि फर्स्ट डेरिवेटिव के बाद हैशटैग सेकंड डिफ्रेंशिएशन करना पड़ता है आपको, इसे आप फिर डिफ्रेंशिएट कर दीजिए, आपको दिस वन। अब यहाँ पे k की वैल्यू फोर्टी पुट कर देंगे हम, k is equal to forty in d two p by this one. जैसे ही आप फोर्टी रखोगे नेगेटिव, अब आप खुश हो जाइए, यस मैक्सिमम प्रूफ हो गया। अगर यहाँ पे पॉजिटिव आ रहा होता, ध्यान दीजिए, अगर यहाँ पे पॉजिटिव आ रहा होता तो आपको सोचना पड़ता सर ग्रेटेस्ट प्रूफ करना है यानी मैक्सिमाइज करना है, और यहाँ पे पॉजिटिव आ रहा है, इसका मतलब आपने कहीं कैलकुलेशन में मिस्टेक कर दी है। बट निगेटिव आ रहा है तो श्योर हो जाइए कि आपका 99% आंसर सही है। तो x की वैल्यू, k की value 40, therefore x is equal to 40, y is equal to two k given था, तो k की वैल्यू जब 40 रखूँगा तो 80 आ जाएगा, 180 माइनस थ्री के, देयरफॉर फट से आंसर आ गया 60। तो नंबर्स क्या हो गए 40, 80 and 60। This is your required answer. Clear है? डिफरेंशिएशन सही से आना चाहिए और डिफरेंशिएशन बहुत टफ भी नहीं है, इजिली आप सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग फटाफट, ट्वेल्थ क्वेश्चन। देखिए, this question is explained by this one. Show that all, all rectangles of given perimeter. Question कह रहा है कि अगर आपको एक ऐसा रेक्टेंगल देता हूँ जिसका पेरीमीटर गिवन होगा, देन उसका एरिया ग्रेटेस्ट यानी मैक्सिमम करने के लिए उस रेक्टेंगल को स्क्वायर होना पड़ेगा।
Show that of all rectangles of a given perimeter the square has the greatest area. तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, आपको करने का तरीका सिंपल तरीके से देख चेक किया करिए कि what is given और what is greatest. तो ग्रेटेस्ट क्या है, हमारा एरिया प्रूफ करना है, this is part greatest proof करना है, तो आपने लिख लिया area is equal to X Y, यही हमें मैक्सिमाइज करना है। तो फर्स्ट इक्वेशन हो गई, और गिवन क्या है, ये सेकंड पार्ट हो गया आपका, यानी पेरीमीटर। तो पेरीमीटर आपको गिवन है, जब कोई चीज गिवन होती है उसी से हम एक्स और वाई जो मेरे दो वेरिएबल या तीन वेरिएबल होते हैं उनको सिंगल वेरिएबल में एलिमिनेट कर लेते हैं। तो यहाँ देखिए two x plus two y is equal to P, तो वाई की वैल्यू मैंने फाइंड आउट कर ली। यानी जो वाई है अगर मैं इसको फर्स्ट इक्वेशन में रख दूं तो जो एरिया है वो एक वेरिएबल में कन्वर्ट हो जाएगा, that is called x। तो इस ग्रेटेस्ट ए आपको एरिया ग्रेटेस्ट निकालना है, x into Y, Y की वैल्यू यहाँ कितनी दी है, p minus two x upon two, multiply कर दो p x minus two x square upon two. Now d A by d x यानी डिफ्रेंशिएट करना है हमको, this is one. इसको मैंने फोर्थ इक्वेशन ले ली है, p is equal to four x आ जाएगा, because ये पार्ट हमेशा हमें क्या करना होगा, d A by d x को जीरो के इक्वल करना होगा फॉर कैलकुलेटिंग एक्स। गुड, तो एक्स की वैल्यू पी बाई फोर आ रही है, इसको मैं उठा के रख दूंगा वाई में, जिसमें फर्स्ट सेकंड इक्वेशन में, जिससे मुझे वाई फाइंड आउट हो जाए। तो यहाँ मैं पी ना रख दूं, पी क्योंकि मुझे मालूम है फोर एक्स है तो डायरेक्ट फोर एक्स रख देता हूं, तो four x minus two x upon two simply x आ गया। यानी यहां से ये शो हो रहा है कि लेंथ और ब्रेथ क्या आ रही है, दोनों इक्वल आ रहे हैं। ऐसा तो स्क्वायर के साथ ही होता है, ठीक है। ये मैंने प्रूफ भी कर दिया, बट शो भी करना है, ये चीज शो that करना है कि डबल डेरिवेटिव भी चेक करना पड़ेगा ना मुझको कि जब एक्स और वाई इक्वल हो रहे हैं तो क्या कंडीशन आ रही है। तो डबल डेरिवेटिव आप डिफ्रेंशिएट कर दो, लेकिन डबल डेरिवेटिव आप निकालोगे किसका, कूल, फोर्थ इक्वेशन का, यानी फर्स्ट डेरिवेटिव का। तो इसको एक बार और डिफ्रेंशिएट करिए, पी यानी कांस्टेंट का जीरो, फोर एक्स का माइनस फोर हो जाएगा। अब यहां आप ये मत कहिएगा सर डिवीजन रूल लगा दीजिए, अपॉन टू दिया है, अपॉन टू से कोई फर्क नहीं पड़ता because of denominator वो ऐसे ही रहेगा, और वो एक्स का टर्म नहीं है माइनस टू, तो जब नेगेटिव आता है तो अच्छे से आपको याद हो चुका है d two A by d x square is less than zero then maximum. यही हमको प्रूफ करना था कि ये मैक्सिमम हो रहा है। So all the rectangles of a given perimeter square has greatest area. ये स्क्वायर का नोटेशन होता है, ये रेक्टेंगल का, मैंने ये प्रूफ कर दिया सिंपली। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बहुत बढ़िया है, जरा हम सॉल्व करते हैं। The length of the side of an isosceles triangle, आपको एक आइसोसेलेस ट्रायंगल दिया हुआ है जिसकी साइड्स दी है nine plus x square, nine plus x square, दो साइड्स इक्वल है, eighteen minus two x square units. Calculate the area of triangle in terms of x. चलिए कैलकुलेट कर लेंगे, तो बहुत इजी पार्ट है। And find the value of x which makes the area maximum. पहले आप एरिया फाइंड करो, उसके बाद मैक्सिमम प्रूफ करो। तो ठीक है, हम एक आपको Equilateral triangle, sorry isosceles triangle बना देते हैं पी क्यू एंड आर। तो ये दोनों इक्वल साइड्स हैं, मैं लिख देता हूं यहाँ पे nine plus x square and nine plus x square और this is eighteen minus two x square. इसको आप दो तरीके से कर सकते हैं, एक तो हीरोन्स फॉर्मूला, एरिया का हीरोन्स फॉर्मूला होता है, वो क्या होता है आपको मैं बता दूं, एरिया ऑफ ट्रायंगल का हीरोन्स फॉर्मूला होता है S, S minus A, S minus B and S minus C, where A B C are the sides of triangle and S is equal to A plus B plus C by two. और एक एरिया का फॉर्मूला नॉर्मली जो आपको याद है, half into base into height, ये आपको ज्यादा अच्छे से याद है because ये आइसोसेलेस ट्रायंगल है, स्केलिन ट्रायंगल तो है नहीं, तो हम इसको क्या करेंगे, यहां से परपेंडिकुलर ड्रॉ कर देंगे और इसको डी मान लेंगे या ए मान लेंगे, ठीक है, या डी मान लेता हूं, कोई दिक्कत नहीं है। तो पी डी परपेंडिकुलर है, तो पी डी की लेंथ मैं निकालूंगा, तो आप अच्छे से जानते हो आइसोसेलेस ट्रायंगल है तो ये साइड और ये साइड इक्वल होगा, तो मैं यहां बना देता हूं इस तरीके से, ये पी है मेरे पास, ये डी है, ये क्यू है, नाइन प्लस एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ये हाफ हो जाएगा क्यू आर का, यानी एटीन माइनस टू एक्स का हाफ करोगे तो नाइन माइनस एक्स स्क्वायर आएगा। आपको पी डी निकालना है, तो फॉर्मूला लगा देता हूं मैं, P D square is equal to P Q यानी hypotenuse square minus Q D square. Simplified कर लेते हैं, is equal to nine plus x square का whole square minus nine minus x square का होल स्क्वायर। आपको अच्छे से मालूम है A square minus B square से सॉल्व कर लो, चाहे पूरा ओपन करके सॉल्व कर लो, ये आपके ऊपर है, जिस तरह भी आप चाहें इसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। मैं पूरा ओपन कर देता हूं जिससे थोड़ा सा आसानी हो जाए। तो नाइन नाइन जा eighty one plus eighteen x square plus x की power four minus eighty one minus x की power four plus eighteen x square. These are term cancelled and we got, sorry ये नहीं कैंसिल होगा, ये कैंसिल हो जाएगा, eighteen thirty six x square है P D square, so P D is equal to यहीं लिख देते हैं सिक्स एक्स। क्लियर, तो ये सिक्स एक्स आ गया। अब आपको अच्छे से मालूम है, जब ये सिक्स एक्स मालूम हो गया मुझे तो area of triangle P Q R क्या हो जाएगा, हाफ इंटू बेस कितना है eighteen minus two x square into height कितनी है सिक्स एक्स, टू कॉमन ले लूंगा तो आ जाएगा नाइन माइनस एक्स स्क्वायर, या टू थ्री जा भी कट सकते थे, वो आप लोगों के ऊपर है। नाइन सिक्स जा fifty four, yes fifty four x minus six x cube. अब बहुत सिंपल है, यानी एरिया आपने फाइंड कर लिया, अब आप फर्स्ट पार्ट कर चुके हैं, तो मैक्सिमाइज करना है ना हमको एरिया को। और यहां देखिए कोई रिलेशन नहीं दिया था, सब एक्स से दिए हुए, तो D A by D x करूंगा, that is called fifty four minus eighteen x square. अब आपको अच्छे से मालूम है जब ये चीज हो जाती है तो हमें एक्स की वैल्यू निकालनी होती है, कैसे, इसी को इक्वल टू जीरो करके।
Is equal to zero कर दोगे तो एक्स आ जाएगा आपका। बहुत सिंपल है, आपको अच्छे से समझ में आ रहा है। एटीन थ्री ज़ा फिफ्टी फोर कट कर दूँगा तो अंडर रूट थ्री आ जाएगा। इसे आप सिंप्लीफाई कर लीजिएगा। प्लस माइनस आएगा बट माइनस नहीं लेंगे। And what about d two a by d x square, जल्दी से बताओ। फिफ्टी फोर का जीरो, एटीन टू ज़ा थर्टी सिक्स एक्स। अब आप मुझे बताइए, साइड है, एक्स की वैल्यू पॉजिटिव लेनी है, इसका मतलब minus thirty six root three हो गया, this is less than zero, और तुरंत आप मैक्सिमाइज कर दो। यही आपको प्रूव करना है कि सर देखिए मैक्सिमम हो रहा है कि नहीं हो रहा है। So at x is equal to root three area is maximum. Clear? This type of questions बहुत सिंपल होते हैं, बस कैलकुलेशन है, आप अच्छे से कर लीजिए। A wire of 10 metre long cut into two parts. एक वायर को मैंने दो पार्ट में कट कर दिया है। One part bent into the shape of circle and the other into the shape of equilateral triangle. यहाँ इंपॉर्टेंट चीज ये है कि यहाँ दो शेप दिए हैं, एक सर्किल का, एक इक्विलेटरल ट्रायंगल का। वो आपको एक रेक्टेंगल और एक स्क्वायर में भी कट करने को कह सकता है, ठीक है। वो एक आपका सर्किल और एक स्क्वायर में भी कट करने को कह सकते हैं। तो शेप में क्या इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, क्वेश्चन में क्या चीज इंपॉर्टेंट है जो मैं बताना चाह रहा हूँ, वो ये है कि जब आप कट करोगे तो जो वायर की लेंथ होगी, जो वायर की लेंथ होगी वो आपके, yes, The question is a wire of 10 meter long cut into the two parts, one part bent into the shape of a circle and the other into the shape of equilateral triangle. एक वायर आपके पास ए बी है, अब वो 10 मीटर का भी लेंथ का हो सकता है, पी मीटर लेंथ का भी हो सकता है, के मीटर लेंथ का भी हो सकता है, 36 मीटर लेंथ का भी हो सकता है, 34 मीटर लेंथ का भी हो सकता है, कुछ भी हो, बट उसके दो टुकड़े करने हैं। तो एक टुकड़ा पार्ट एक्स ले लो और दूसरा उसको सब्ट्रैक्ट करके ले लो, वाई मत लेना। अगर एक एक्स है तो दूसरा टेन माइनस एक्स हो जाएगा, के माइनस एक्स हो जाएगा, या थर्टी सिक्स माइनस एक्स हो जाएगा, या थर्टी फोर माइनस एक्स हो जाएगा, जैसा भी पार्ट दिया होगा। अगर ट्वेंटी दिया है तो ट्वेंटी माइनस एक्स हो जाएगा, बट एक एक्स होगा और दूसरा अदर माइनस करके होगा। अब यहाँ कह रहे हैं उसको शेप्स में कन्वर्ट कर लो, तो शेप्स में वो कैसे कैसे कर सकता है। यहाँ तो सर्किल और इक्विलेटरल ट्रायंगल दिया है, या रेक्टेंगल और स्क्वायर एंड रेक्टेंगल में दे सकता था, या सर्किल और रेक्टेंगल में दे सकता था, या सर्किल एंड इक्विलेटरल ट्रायंगल में दे सकते हैं। तो इंपॉर्टेंट चीज क्या है, एक ये पेयर है, एक पेयर ये, एक पेयर ये और एक पेयर आपको ये मिल रहा है, या फिर एक इक्विलेटरल ट्रायंगल और एक स्क्वायर में दे सकते हैं, ठीक है, ये एक पेयर दे दिया। तो इन सब में इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट ये है कि जब आप पहला पार्ट कट करोगे तो उसी एपी लेंथ को ही लेकर के एक सर्कल बनाया गया है जिसका पैरीमीटर सरकमफ्रेंस आपको मालूम है कितना है, एक्स है। सपोज करिए आपको एक वायर देता हूं जिसकी लेंथ है 40 मीटर, ठीक, आपने ट्वेंटी, टेन मीटर एक कट किया या 15 मीटर एक और 25 मीटर एक, 15 मीटर से एक सर्कल बना लिया, तो ये सरकमफ्रेंस ही तो आपको मालूम है इसका, यस, यानी टू पाई आर आपको मालूम हो गया कितना है, 15। यस, गुड वन। तो यहाँ सरकमफ्रेंस आपको मालूम है और इसका पेरीमीटर मालूम है, that is called three A. तो यहाँ से हम रेडियस निकाल लेंगे, two pi r is equal to x, तो आर के टर्म, एक्स के टर्म्स में आर मालूम हो गया। इसी तरह सरकमफ्रेंस है थ्री ए, ये सरकमफ्रेंस होगा या सॉरी पेरीमीटर होगा थ्री ए, और स्क्वायर होता तो फोर ए, लेंथ होता तो टू ब्रैकेट में लेंथ प्लस ब्रेथ लिख देते। तो ए की वैल्यू आ गई ten minus three by ten minus x by three. Now area कह रहा है मैक्सिमम या मिनिमम, तो मिनिमम एरिया उसको चाहिए, तो मिनिमम एरिया का मतलब है हमें एरिया तो फाइंड करना ही पड़ेगा ना किसी तरीके से। तो एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, सर्कल का एरिया और जो दो फिगर्स दिए हैं, तो सर्कल का एरिया ले लो और इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया ले लो, यहाँ फॉर्मूला याद रखिएगा। अब आर और ए की वैल्यू आपको नहीं मालूम है, आपने फाइंड किए है एक्स के टर्म्स में, the length of the wire के टर्म्स में, वो पुट कर दीजिए, सिंप्लीफाई करिए आराम से, कोई बहुत हार्ड एंड फास्ट सिंप्लीफिकेशन नहीं है। ए माइनस बी का होल स्क्वायर है, ये नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स यहाँ लिख लीजिए, ये कॉमन ले लीजिए, ये अलग कर लीजिए, एक्स स्क्वायर इसके इंटू में ही है। अब डिफ्रेंशिएट कर दो एक्स के रिस्पेक्ट में, एक्स स्क्वायर का टू एक्स, कांस्टेंट से कोई मतलब नहीं है, कांस्टेंट से कोई मतलब नहीं है, हंड्रेड का जीरो, एक्स स्क्वायर का two x minus twenty x का माइनस ट्वेंटी, that's good. अब d A by d x is equal to zero, यानी वही प्रोसेस स्टार्ट हो गया। सॉल्व कर लीजिए आप, यहाँ पे पूरा सिंप्लीफिकेशन आप अपने आप करिए। एक्स की वैल्यू आपको कट करके ten root three pi upon nine plus pi root three मिल जाएगी। सिंपली इतना आंसर है। आफ्टर that आप क्या करोगे, ten root three pi upon root three आप कॉमन ले लीजिएगा। रूट थ्री आप कॉमन कैसे लेंगे मुझे बताइए जरा। ऐसे लेंगे कि nine plus pi root three है तो आप नाइन को क्या लिख सकते हो, three dot root three dot root three plus pi root three. अब रूट थ्री कॉमन ले लो तो थ्री रूट थ्री आ गया प्लस पाई। This is, इस मेथड से आप कॉमन ले लो तो टेन पाई, ये आपकी एक पार्ट आ गया, यानी this is the one part of your string. तो एक पार्ट ये है तो दूसरा टेन माइनस एक्स कर देंगे, यानी ये इक्विलेटरल ट्रायंगल की बात कर रहा हूं। तो थ्री ए आपने ए की भी लेंथ निकाल लिया, यानी साइड ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल इतना है और सरकमफ्रेंस इतना है। अभी मैंने रेडियस की बात नहीं की है, अगर वो रेडियस मुझसे पूछते हैं तो आर is equal to क्या गिवन था आपको, x upon two pi. X की वैल्यू रख दो ten pi upon three root three plus pi, bracket close करो और two pi, pi pi cancel कर दो, टू से इसको कैंसिल कर दो, फाइव। तो अगर बाय चांस किसी क्वेश्चन में वो आपसे रेडियस भी पूछते हैं तो आप पहले ही एक रिलेशन बना चुके थे, वहाँ की हेल्प से आप कर सकते हो।
और सर्कल की लेंथ यानी सर्कल का जो सरकमफ्रेंस है वो वाला पार्ट ये है और इक्विलेटरल ट्रायंगल का पार्ट ये है। सिंपली आप ऐसे सॉल्व करिए, अपने आप सॉल्व करिए, पॉज कर लीजिए वीडियो को तो ज्यादा बेटर समझ में आएगा, क्योंकि इसकी कैलकुलेशन ही टफ है और क्वेश्चन का जो मेथड है आपका वो तो सिंपल है कि आपको एक बार डिफ्रेंशिएट करना है, कब मैक्सिमम करना है, और ये मैंने पार्ट बता दिए कि कैसे उसके पार्ट्स होते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करते हैं, question number 22। A window is in the form of a rectangle surmounted by a semicircle. तो इस लाइन का मतलब समझते हैं, एक विंडो है जो रेक्टेंगल पे बनी हुई है, surmounted by a semicircle, यानी एक विंडो इस तरह से बना हुआ है आपका, रेक्टेंगल है और उसके ऊपर एक ऐसा सेमी सर्कल बना हुआ है। अब मैं आपको बता दूं, यहाँ पे कह सकते थे कि एक रेक्टेंगल है उसके ऊपर ट्रायंगल बना हुआ है, यानी इस तरह का शेप भी आपको एग्जाम में मिल सकता है, this one. तो इन दोनों में सिमिलरिटीज क्या आएंगी, कुछ खास ऐसा टफ नहीं होगा, क्योंकि टोटल पेरीमीटर दे रखा हो तो बस यही लाइन इंपॉर्टेंट है। टोटल पेरीमीटर 10 मीटर है, यानी आपको ये y है, ये y है, अगर इसकी रेडियस को मैं x ले लूं थोड़ी देर के लिए तो ये भी x हो जाएगा, ये x हो जाएगा और ये दोनों लेंथ इसके इक्वल हो जाएंगे तो ये 2x हो जाएगा। तो जो इसका पेरीमीटर 10 कह रहा है वो जानते हैं क्या कह रहा है, 2x ऐड करो, y ऐड करिए एंड y ऐड करिए एंड दिस, ये लाइन मत ऐड करने लगना, बिकॉज आप कभी भी फेंसिंग करोगे तो हमेशा उसके चारों तरफ करोगे, बीच में फेंसिंग करोगे तो भाई बैठोगे कहां, इसलिए इस पे फेंसिंग नहीं करनी है। तो ये कैसे कवर होगा, ये होगा 2 pi r upon 2, because ये सेमी सर्किल है जिसकी रेडियस x है। तो आपने क्या लिखा है, pi x, very good, 2 pi r upon x कर दिया, 2x 2y 10, यहां से एक वेरिएबल y की वैल्यू फाइंड कर ली जो कि हमेशा करते हैं। After that area is equal to pi x, pi x square upon 2, क्योंकि एरिया भी हाफ हो जाएगा। टू एक्स ब्रैकेट में y की वैल्यू पुट कर दी, यहां से फाइंड की मैंने, ये आपको दिया हुआ था, यही आपको फाइंड करना था। मैक्सिमम लाइट के बारे में डिस्कस कर रहे हैं, यहाँ लिखा हुआ है find the dimensions of the rectangular part of the window to admit maximum light through it. Solve कर लीजिए, एरिया आपको दिया है, आज जाहिर सी बात है इसको सिंप्लीफाई करोगे, टू टू कैंसिल आउट होगा, फिर area is equal to this one आएगा। यहाँ pi by two x square है, ये minus pi by x square है, इसमें से आपने इसको सब्ट्रैक्ट किया तो माइनस आ गया, क्लियर। और दिस माइनस है यहाँ पे, माइनस माइनस है, यहाँ मैंने प्लस लिख दिया था मिस्टेक से, ये माइनस साइन होगा, ये तो माइनस नेगेटिव तब भी आ रहा है, तो ये मैक्सिमम तो होना ही होना है। फिर आप d a by d x is equal to zero, ten minus four x minus pi x, minus minus है तो ये माइनस साइन आएगा, सबको मल्टीप्लाई कर दो प्लस हो जाएगा, तो ten upon four plus pi, तो यहाँ four plus pi as it is रहेगा। सिंप्लीफाई कर लीजिए, आपका आंसर वाई के टर्म्स में यहाँ आ जाएगा। तो ये आपकी लेंथ आ जाएगी और ये ब्रेथ कर लीजिएगा।